दर्शकों, Rahul Gandhi भी आखिरकार बोलने को मजबूर हो गए हैं कि Modi तुसी ग्रेट हो। Rahul Gandhi को भी समझ आ गया है कि PM Modi के लिए सबका साथ सबका विश्वास का कथन सिर्फ कहने के लिए नहीं, बल्कि वो इस बात को चरितार्थ भी करते हैं। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि PM Modi के लिए जनहित सबसे ऊपर है। वो कभी भी इस बात पर ध्यान नहीं देते हैं कि वहां किसकी सरकार है या चुनाव में वहां उनको कैसा परिणाम मिलेगा। PM Modi के लिए सर्वधर्म समभाव ही सबसे ऊपर है। Congress और Rahul Gandhi की तरह PM Modi कभी भी किसी मुद्दे को राजनीतिक चश्मे से नहीं देखते हैं। वो बस देश सेवा में लगे रहते हैं, जिसकी वजह से वो एक ऐसे नेता हैं जो अपने दम पर तीसरी बार केंद्र में सरकार बना चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ Rahul Gandhi हैं जो तीन बार फेल हो चुके हैं और देश के लोग लगातार उन्हें नकार रहे हैं। लेकिन फिर भी Congress के नेता सोशल मीडिया पर Rahul Gandhi को जननायक बताते हैं। लेकिन दर्शकों, Congress को ये बात समझनी चाहिए कि जो असल में जननायक होता है उसे खुद ये बताने की जरूरत नहीं होती है। देश के लोग उसे जननायक बनाते हैं और कहते हैं। असल में जननायक वो होते हैं जो अपने दम पर देश की राजनीतिक हवा को बदलने की क्षमता रखते हैं और जिनकी एक आवाज पर देश एक साथ खड़ा हो जाता है, और वो इस वक्त PM Modi ही हैं। कोविड के दौरान हम सबने देखा था कि कैसे PM Modi के कहने पर देश के लोगों ने एक साथ थाली और ताली बजाई थी और साथ ही दिए भी जलाए थे। वहीं PM Modi बिना राजनीतिक स्वार्थ के जो फैसले लेते हैं उससे Congress नेता Rahul Gandhi भी मजबूर हो जाते हैं PM Modi की तारीफ करने पर। लेकिन Congress को मिर्ची लग जाती है और अपनी आदत से मजबूर Congress के नेता हर बात पर राजनीति करने लगते हैं। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल Loksabha में विपक्ष के नेता Rahul Gandhi ने PM Modi का धन्यवाद देते हुए आभार जताया है, लेकिन Jairam Ramesh ने Rahul Gandhi के किए कराए पर पानी फेर दिया और दिखा दिया कि कैसे Congress के नेता सिर्फ राजनीति करने पर विश्वास रखते हैं। वो हर मुद्दे को राजनीतिक एंगल से ही देखते हैं। दरअसल Rahul Gandhi ने PM Modi के वायनाड जाने और भूस्खलन से तबाही क्षेत्र की स्थिति का जायजा लेने के लिए एक्स पर पोस्ट लिखकर PM Modi को धन्यवाद दिया। Rahul Gandhi ने एक्स पर कहा कि PM Modi का वायनाड जाना एक अच्छा निर्णय है और मैं इसका आभार जताता हूं। Rahul ने विश्वास जताया कि PM Modi द्वारा स्थिति का स्वयं निरीक्षण करने के बाद इस त्रासदी को राष्ट्रीय आपदा घोषित किया जाएगा। बता दें कि PM Modi ने केरल के भूस्खलन प्रभावित वायनाड का दौरा किया था और साथ ही केरल में आई आपदा में बचे लोगों से बातचीत भी की थी। वहीं PM Modi के वायनाड दौरे पर जाने पर जहां Rahul Gandhi ने उनकी तारीफ की और thank you कहा, तो वहीं Congress नेता Jairam Ramesh को मिर्ची लग गई। Congress महासचिव Jairam Ramesh ने PM Modi के वायनाड दौरे को लेकर उन पर तंज कसा। Jairam Ramesh ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि वायनाड गए हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन उन्हें मणिपुर भी जाना चाहिए। रूस जाएं, यूक्रेन जाएं।
Jairam Ramesh ने आगे लिखा कि दार्जिलिंग का डेलीगेशन हमसे मिलने आया और उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री 10 साल से नहीं आए हैं, तो इसलिए उन्हें हर जगह जाना चाहिए। वे नॉन बायोलॉजिकल हैं, हर कोई उन्हें सुनना चाहता है। Jairam Ramesh यही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि Rahul जी के भाषण के दौरान दो बार खड़े होकर उन्होंने यानी PM Modi ने गुमराह करने की कोशिश की। अनुराग ठाकुर के बयान को प्रधानमंत्री ने एक्स पर शेयर किया। इस सरकार की विचारधारा असत्यमेव जयते पर आधारित है। वहीं देश की आजादी के पर्व स्वतंत्रता दिवस के मौके पर हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान की शुरुआत करते हुए PM Modi ने एक्स पर एक पोस्ट कर लोगों से आग्रह किया था कि वो अपनी प्रोफाइल फोटो बदलकर तिरंगे की फोटो लगाएं। इसको लेकर भी Jairam Ramesh ने हमला बोला है। हर घर तिरंगा अभियान को लेकर Jairam Ramesh ने कहा है कि तिरंगा के साथ आरएसएस के संबंधों का संक्षिप्त इतिहास है। तो देखा आपने कैसे एक तरफ तो Rahul Gandhi PM Modi की तारीफ करते हैं, वहीं दूसरी तरफ Congress को मिर्ची भी लग रही है। और वायनाड के मुद्दे पर ट्वीट कर Jairam Ramesh ने ये दिखा दिया है कि Congress हर बात पर राजनीति ही करती है, उसे देश हित के मुद्दे से कोई लेना देना नहीं है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।